हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टो आर चैनल वेजटिलाइट, आज मैं आपको मलाई मेथी पनीर की रेसिपी सिखाने जा रही हूँ, तो देखते हैं हम इसे कैसे बनाते हैं, इसके लिए हम कडाए में सबसे पहले दो चमच तेल डाल ले रही हूँ, और एक चमच घी डाल जैसे हमारा तेल और गी गरम हो जाएगा, इसमें मैं एक चमच जीरा डालूंगी, और एक चताई चमच हम इसमें हीम डाल रहे हैं, मैंने दो प्यास, दो हरे मिर्ची, चार से पांच लसन घीक लिया, और आदा इंच अधरक का टुकड़ा का एक फाइन कट कर लिया था इसे हम डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि कोकिंग प्रोसेस जल्दी हो जाए, और इसे हमें हलका ब्राउन होने तक प्यास को पकाना है, जब तक हमारे प्यास पक रहे हैं, मैं या पर काजू लिया है, मैंने आठ काजू और कुछ एक चमच मेलन सीट कर लेंगे, यह हमारे प्यास हो चुके हैं, अब इसमें मैं आधा कप मेथी डाल रही हूँ, इसे मैंने अच्छे से दो लिया है, और इसे पारिक कट कर लिया है, इसे हम प्यास के साथ भूल लेंगे करीब एक मिनट, एक से दो मिनट तक इससे कड़वापन चला जाएगा, अब इसमें हम कुछ सूखे मसाले डाल देते हैं, यहाँ मैंने एक चमश कसमिरी लाल मिड, आधा चमश हल्दी पाउडर, एक चमश धनिया पाउडर, और आधा चमश मैंने यहाँ पर जीरा पाउडर लिया है, इसे भी हम एक मिनट के लिए बूल लेते हैं μαसाले को, अब मैं इसमें दो बारी कटेवे टमाटर डाल रही हूं और इसे जब तक पकाना है ढगकर पका लेंगे इसका तेल जब तक रिलीज न हो जाए ये देखे तेल छुट गया है बाहर अब इसमें जो मैंने पेस्ट बनाया था काजू का दूद का और मेलन सीट का वो हम डाल दे देंगे वो ग्रेवी को थोड़ा थिकनेस देता है और थोड़ा क्रीमी फ्लेवर देता है कि इसे अच्छा मिक्स दे देंगे मैं आपके घर की मलाई ले रहे हूँ आदि कटोरी मैंने घर की मलाई दूद की मलाई है उसे फोक की मदद से अच्छी फेट के मैं इसमें डाल दे रहे हूँ आपके पास मलाई ना हो तो आप फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं अब हम यहां एक चमच गर्मसाला डाल देंगे और इसमें पनीर डाल देंगे पनीर आप अपने हिसाब से कैसे भी काटिए बड़ा चोटा यहां मैं आधी कटोरी पानी डाल रही हूं इसकी कंसिस्टेंसी बराबर करने के लिए ना जादा पतली ना जादा घाड़ी इसे हम ढख कर दो से तीर मिनट के लिए और पकाएंगे फिर इसे हम सर्ब कर लेंगे मलाई मेथी पनी रड़ी हो चुकी है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेगा बाई बाई